नमस्कार, जय जोहार। साथियों, jago panch में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, jago panch लगातार समाज में व्याप्त andhvishwas और पाखंडों के विषय में बात करता है और उसे अपने समाज से ख़त्म करने के लिए लगातार प्रयास में लगा हुआ है। इस संदर्भ में jago panch पौराणिक ग्रंथों, हमारे महापुरुषों द्वारा लिखी गई पुस्तकें और उनके द्वारा चुने गए मार्गों का अनुसरण कर अपने समाज से andhvishwas और पाखंड को ख़त्म करने का काम करता है। तो साथियों, आज हम इस संदर्भ में आपसे बात करने आए हैं कि और आपको बताने आए हैं कि हमारे समाज में andhvishwas और पाखंड इस कदर व्याप्त है कि उसकी जड़ें इतनी गहरी हैं कि हम जितनी तेज़ी से इसे खोदने में लगे हैं, लोग इसकी जड़ों को उतनी गहराई तक पहुंचाने में भी लगे हुए हैं। और साथ में जो andhvishwas और पाखंड की जड़ें खोदने में लगे हैं, उनकी राह में रोड़े भी अटक, जो जड़ें खोद के नीचे पहुंचा रहे हैं, वही उनकी जड़ों को, जो जड़ें खोद रहे हैं वो उनकी जड़ों को खोदने में लगे हुए हैं कि ये andhvishwas की जड़ें खोद ना पाएं। और तरह-तरह के प्रपंच अपनाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि अगर सच्चाई लोगों के सामने आएगी तो निश्चित तौर पर लोग हमारे साथ नहीं होंगे, और जब उन्हें पता लगेगा कि हमें किस तरह बरगलाया और बहकाया गया है, बेवकूफ़ बनाया गया है, तो हमारा साथ छोड़कर चले जाएंगे और हमारा पोल खुल जाएगा। तो इसी संदर्भ में आज मैं आपके सामने लेके आया हूं एक ऐसी प्रक्रिया जो गरुण पुराण में वर्णित है। गरुण पुराण गरुण द्वारा और Vishnu का एक वार्तालाप है, जिसमें व्यक्ति के मरने के उपरांत, मरने के पहले और मरने के बाद की सारी क्रियाओं का वर्णन किया गया है, जिसमें तेरहवीं से लेकर और जो बाल, मतलब बाल छिलवाना, मुंडन करना, shav dah, कि कैसे कैसे क्या क्या कार्यक्रम है, उसके बारे में पूरा इस गरुण पुराण में वर्णित, वर्णित है। इसी गरुण पुराण में वर्णित है कि एक क्रिया होती है जिसे हम बोलते हैं कपाल क्रिया। और कपाल क्रिया क्या है, आज इस बारे में आपको हम बताएंगे गरुण पुराण पुस्तक से। तो साथियों, कपाल क्रिया यानी दाह संस्कार के, दाह संस्कार के दौरान मृत व्यक्ति, यानी जो मृत होता है उसे श-, उस पे जिसे बोलते हैं लकड़ियां रखी होती हैं, और उस लकड़ियों के ऊपर जो व्यक्ति रखा गया होता है, जलाया जा रहा होता है, उस व्यक्ति के सिर को चोट पहुंचाकर उसे तोड़ा जाता है, यानी उसे बांस के लठ के द्वारा या कोई दूसरा वहाँ पे लठ होता है, लकड़ी होती है, उसके द्वारा उसे फोड़ा जाता है। आखिर ये क्यों फोड़ा जाता है? और इसी को जो ये फोड़ा जाता है इसी को कपाल क्रिया कहते हैं और इसे सिर छेदन भी कहा जाता है। तो साथियों, आप यहाँ पर देखेंगे कि जब शव आधा जल चुका होता है उस समय यह प्रक्रिया की जाती है। और इस प्रक्रिया में क्या-क्या होता है, ये क्यों होता है, इसके बारे में कोई खास ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन एक चीज़ आपके लिए जो खास है, जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आखिर ये कपाल क्रिया होती क्या है, ये करते क्यों हैं और इसके पीछे का रहस्य क्या है। ये कपाल क्रिया पाप है, यह भी मैं इसमें बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे अपने पुराणों की। हमारा पुराण क्या कहता है। किसी भी व्यक्ति के अंतिम संस्कार के दौरान कपाल क्रिया करने के कई कारण हैं, जिनमें से पहला कारण कपाल को मोक्ष का द्वार माना जाता है। यानी कपाल को, ये जो सिर है, इस सिर को मोक्ष का द्वार माना जाता है और जिसका खुलना मृतक मृतक व्यक्ति की मुक्ति के लिए आवश्यक माना जाता है। अगर इस सिर को जलाते समय अगर नहीं फोड़ा जाएगा तो जो व्यक्ति उस में जल रहा है उसे मुक्ति नहीं मिलेगी, जबकि वो उसके प्राण पखेरु तो पहले उड़ चुके हैं, उसके प्राण पहले से जा चुके हैं, लेकिन यहाँ पर उसका सिर फोड़ना जरूरी है। और फिर देखिए, एक कारण तो यह हुआ कि उसके जो मुक्ति का मार्ग है वो उसके सिर में ही अटका हुआ है, वो सिर फोड़ेंगे तभी वो मुक्त होगा। इसके अलावा कपाल क्रिया इसलिए की जाती है क्योंकि जो तांत्रिकों द्वारा कपाल का दुरुपयोग किया जाता है। हमारे समाज में बहुत सारे तांत्रिक हैं जो इस इंतजार में रहते हैं कि शव जलाया जाए और चल के वहाँ से हम वो खोपड़ी लेके आए। बहुत तांत्रिक लोग तो खोपड़ी साबुत लिए घूमते रहते हैं, आप सभी ने देखा होगा। तो और यह भी माना जाता है कि अगर कपाल क्रिया ना की जाए तो मृतक के साथ वर्तमान जन्म के संस्कार रह जाते हैं जो उसे अगले जन्म में परेशान करते हैं। तो जिस व्यक्ति के संस्कार इस जन्म में अच्छे हैं तो अगले जन्म में जाकर वह संस्कार चले जाएंगे तो, तो अच्छी बात है, तो वो परेशान करते हैं। इसके अलावा कपाल क्रिया करने के बाद ही पंच महाभूतों की रचना एक बार फिर पंच महाभूतों में विलीन हो जाती है। तो जब वो जल रहा है तो निश्चित तौर पर विलीन हो ही जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि उसे जो जलाने की प्रक्रिया की जा रही है वह इसीलिए की जा रही है कि उस व्यक्ति का शव पंचभूतों में समा जाए। यानी पृथ्वी, जल, गगन, वायु, भूमि, इन सब में वह समा जाए। फिर देखिए, हिंदुओं में मृत व्यक्ति का अंतिम संस्कार शवदाह संस्कार करके किया जाता है। ये सनातन धर्म की परंपरा है और इसमें केवल केवल दो ही चीज़ें हैं। एक तो परलोक और मोक्ष की प्राप्ति सबसे बड़ा उद्देश्य है और इसके पीछे कोई दूसरा उद्देश्य नहीं है कि इसके पीछे कोई दूसरा उद्देश्य हो ये कपाल क्रिया करने का। तो साथियों, थोड़ी सी बातें हम बात तो कर रहे हैं, अब तो आपको सबको स्पष्ट हो गया होगा कि कपाल क्रिया जिसे हम जला रहे होते हैं, जिसका शवदाह कर रहे होते हैं, उसके सिर को फोड़ देना कपाल क्रिया कहलाता है और वह केवल केवल मोक्ष प्राप्ति के उद्देश्य से किया जाता है, क्योंकि यहीं पर सबसे ज़्यादा दिमाग होता है और भी चीज़ें होती हैं, सिर की हड्डी मजबूत होती है, तो कई चीज़ें होती हैं। लेकिन अंतिम में आपको मैं बताऊंगा कि यह पाप कैसी है इसके विषय में। लेकिन सबसे पहले हम आ जाते हैं, बात कर लेते हैं गरुण पुराण की। गरुण पुराण कह रहा है, मृतक शरीर जब आधा या संपूर्ण जल जाए तब उसके सिर का स्फोटन करें। जब वो आधा जल जाए तो उसके सिर को फोड़ दें। यदि गृहस्थ हो तो लकड़ी से फोड़ें और यति हो तो श्रीफल से कपाल क्रिया करें। पितृलोक प्राप्ति के लिए मृतक के ब्रह्मरंध्र रंध्र का भेदन कर पुत्र उसके ऊपर इन मंत्रों से घृताहुति दे। यानी पितृलोक प्राप्ति के लिए, यानी पितृलोक यानी जो पितरों का लोक है वहां पर जाने के लिए। अब जब पितृलोक, जब पितृ अगले जन्म में पहुंच गए होंगे किसी, तो पितृलोक रह कहाँ गया? हम बार बार पितरों को खिला रहे हैं और ये भी कहते हैं हम कि हमारे पितृ कहीं जन्म ले लिए होंगे। जब वो कहीं जन्म ले लिए होंगे तो पितृलोक की हम कैसे बात कर सकते हैं? यहाँ पर सबसे बड़े सवाल उठते हैं, लेकिन केवल आस्था और विश्वास के नाम पर कोई सवाल नहीं करना चाहता, भयभीत हो जाते हैं कहीं ऐसा ना हो भगवान हमें दंडित कर दे। लेकिन फिर यहाँ पर बात करते हैं, पितृलोक प्राप्ति के लिए मृतक के ब्रह्मरंध्र का भेदन कर पुत्र उसके ऊपर इन मंत्रों से घृताहुति दे। हे अग्नि, तुम भगवान वासुदेव द्वारा उत्पन्न हो, पुनः तुम्हारे द्वारा इसकी उत्पत्ति हो, अतः इस मनुष्य देह का को स्वर्ग प्राप्त हो तथा इस स्थूल देह की आप में हवि हो, इसलिए आप प्रज्वलित हो जाएं। इस प्रकार मंत्र द्वारा तिल मिश्रित घृताहुति देकर उच्च स्वर द्वारा रोदन करने से उस प्रेत को सुख होता है। यानी जब वहाँ पर ये कार्य कर रहे हों और जोर जोर से रो रहे हों तो उसे सुख मिलता है। क्या आप रो रहे होंगे तो क्या आपके पूर्वजों को सुख मिलेगा? आपके पूर्वज खुशी होंगे? क्या आप सभी ने ये कभी सोचा है कि इससे पूर्वजों को खुशी मिल सकती है कि वो आपको रोता देखे? कोई माँ बाप अपने बच्चे को खुशी दे, दुख, दुखी देख सकता है? अब वहाँ पर रो के उस सिर को फोड़ना है, यानी सिर को फोड़ना एक मिस्टेक है, ये गलती है।
ये पाप है। क्या पाप है ये अब मैं अब बताऊंगा। अब आइए, और दाहांतर स्त्रियां तथा पुत्र स्नान कर नाम गोत का उच्चारण कर तिलद्वारा तिलांजलि दें। तो साथियों, यहाँ पर आप सभी ने देखा, हमने बात की, गरुण पुराण भी आ गया, और जो हमारी जनश्रुतियाँ, कहावतें या हमारे समाचार पत्रों ने कपाल क्रिया के बारे में लिखा है, इसके बारे में मैंने आपको जानकारी दी। अब मैं बताता हूं कि यह पाप कैसे है कि जिस तरह आपके माँ बाप ने आपको बड़े लाड प्यार से, बहुत ही नाजों से आपको पाला है, और उन्होंने आपको इतने प्यार से पाला, इतनी लंबी आपकी उम्र करके यहाँ तक लाए, आपने इस उम्र में कभी अपने माँ बाप को क्या मारने का प्रयास किया? क्या अपने माँ बाप को आपने प्रताड़ित करने का साहस किया? भले ही उन्होंने कुछ बोला तो आप गुस्से में जवाब दे गए हो, लेकिन आपने कभी मारा नहीं। तो आप यहाँ पर अब उनका शव जला रहे हैं, तो आप लकड़ियां बढ़ा दो। बोलते हैं कि सिर की हड्डी जो होती है वो बहुत मजबूत होती है, वो जलती नहीं है। तो आप उनके सिर की तरफ की लकड़ियां बढ़ा दो कि वह ठीक से जल जाए, तो ये बहाना न रह जाए कि आप बांस से अपने जाते हुए, जिसे आप अंतिम विदाई दे रहे हो, जिसे आप अंतिम समय में विदा कर रहे हो, उसे क्या आप लठ से मारोगे? क्या ये हमारा संस्कार है? हमारा संस्कार कहता है कि हम अपने पिता या माँ को या भाई को, कोई भी हो जो जा रहा हो, उसे हम अंतिम समय उसके लठ से मारें और यह बताएं कि आपका जो हम ये सिर फोड़ रहे हैं ये आपकी मुक्ति के लिए फोड़ रहे हैं। ये कहाँ का न्याय है? ये कहाँ का संस्कार है? कहते हुए आंखें भर आती हैं, आंखें भर आती हैं कि जिन माँ बाप को हमने कभी ऊंची आवाज में जवाब नहीं दिया, उनके सिर पर हमें लठ मारने को कहते हैं। तो साथियों, यहाँ पर आप सभी ये गौर करें कि कैसे ये संस्कार हमारे हमें पाप करने को मजबूर करते हैं। जो माँ बाप हमें लाजों लाडों लाड से, प्यार से, दुलार से पाले रहते हैं, जिन्हें हम ऊंची आवाज़ में जवाब नहीं देते, उनके सिर पर हम फोड़ कर उनको मुक्ति का मार्ग दें, उन्हें मुक्त करें, ये कैसा न्याय है? और यहीं दूसरी तरफ हम आ जाते हैं, जितने भी साधु संत, जितने सन्यासी, जितने ब्रह्मचारी, जितने तपस्वी हैं, ये जब मरते हैं तो इनके साथ ये कपाल क्रिया नहीं की जाती है। क्यों नहीं की जाती है? क्योंकि इसके लिए भी इन्होंने रास्ते बना रखे हैं।
वहां पर भी आप जाओगे तो आगे वहां भी डाइवर्जन दिया हुआ है कि आपको ये बताएंगे कि वो ब्रह्मचारी थे, उन्होंने अपने वीर्य का संचयन किया था, जिसकी वजह से उनका ये जल्दी जल जाता है और ज्ञान और वह तपस्या के कारण उनको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो साथियों, इस तरह के कई बहाने तैयार करके खड़े किए गए हैं। लेकिन यदि आप अपने माता-पिता को प्यार करते हैं तो आप सभी इस क्रिया से बचें कि आप अंतिम समय में अपने माँ-बाप को लठ से मारें और वो भी सिर पर। यह बड़ी ही गलत प्रक्रिया है, इसे हमें सुधार करना चाहिए। जिसने भी इसे बनाया उसने उस समय बनाया होगा जब उस समय लकड़ियों के लिए उनको अभाव होगा या और भी संसाधनों की कमी होगी। लेकिन जब हमें समझ में आ गया कि ये गलत है, ये प्रक्रिया गलत है, तो उसे हमें त्याग देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। जिस प्रकार हमने बैलों से खेती छोड़ दी, ट्रैक्टर पे आ गए और आगे इससे भी बड़ी उन्नत चीज़ें अपनाते जा रहे हैं, तो इस तरह दकियानूसी चीज़ें भी छोड़ते आएँ और हम अच्छी चीज़ों को अपनाते चलें। तो इसी तरह हमें समाज में इस ज्ञान को पहुंचाना है। तो साथियों, ये जो कपाल क्रिया है यह पूरी तरह से एक पाप है जो आप से करवाया जाता है और इस पाप को करवाकर आपसे दंड स्वरूप खाना लिया जाता है, भोजन दान लिया जाता है, तेरहवीं करवाई जाती है, जो एक दंड स्वरूप है। ये, ये ऐसे है जैसे पहले, बहुत पहले गांव में लोग गाय बैलों की हत्या कर दिया करते थे, डंडा मारा वो गाय, भले ही उसकी नीयत ना हो उसे मारने की, लेकिन डंडा मारा वो मर गया, लेकिन उसे मांग कर, है ना, उसे कई दिनों तक मांग के उसको खिलाना पड़ता था, ब्राह्मणों को दान देना पड़ता था। उसी तरह दूसरी कहानी भी है, जैसे कोई दूसरी पत्नी ला लेता था पुराने समय में, तो उसे बिरादरी को खिलाना पड़ता था, तभी वह शुद्ध होता था। उसी तरह यहां पर आपके करीबियों को मरवा के, उनका सिर फुड़वा कर आपसे उसके बदले दंड लिया जाता है, वही दंड तेरहवीं कहलाता है। तो साथियों, आप सभी इस बात को गौर करें कि आपने जिस, जिन माँ बाप को कभी ऊंची आवाज में जवाब नहीं दिया है, कृपया उनके सर को फोड़े ना, जिससे आपसे ये बड़ा पाप होने से बच जाए। तो साथियों, आज का वीडियो बस यहीं तक। अब आपसे यही एक गुजारिश है कि आप ऐसी कुरीतियों को त्यागें और अच्छी चीज़ों को अपनाने का प्रयास करें, कुछ अच्छा करने का प्रयास करें जो लगे कि हम लोग अब शिक्षित हैं और शिक्षित होते जा रहे हैं और अच्छी चीज़ों को अपनाते जा रहे हैं। तो साथियों, आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही चैनल को जो नए साथी देख रहे हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन की घंटी दबा लें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक त्वरित गति से पहुंच जाए। इसी के साथ आपसे विदा, जय भीम, जय मंडल जी।